Hello everyone, welcome to ixamBee. So student, first of all, very very happy new year to all of you. ये नया साल आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा हो, आप सभी का सिलेक्शन हो और आप सभी अपने अपना जो भी आपका एम है, ऑब्जेक्टिव टारगेट है, आप उसको ज़रूर अचीव करें और उसके साथ साथ आगे और बढ़े। So I wish you all the very you know happy and prosperous new year. So students, IBPS AFO prelims हो चुका है, मेंस के लिए I hope आपने तैयारी शुरू कर दी होगी या नहीं की है तो आप आज से डेफिनेटली अपनी तैयारी शुरू करेंगे एंड I hope कि रिजल्ट का वेट तो आप नहीं करेंगे क्योंकि डेफिनेटली आपने इतना अच्छा जरूर किया होगा कि आपका सिलेक्शन हो, एटलीस्ट ये मान के आपको जरूर आगे बढ़ना है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपने प्रिपरेशन शुरू की है कि नहीं की है। सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि IBPS AFO को जब आप मेंस का एग्जामिनेशन को टारगेट करें तो करंट एग्रीकल्चर को कैसे टारगेट करें, क्योंकि मैं आपको बता दूं इतना ज़्यादा यहाँ पे करंट एग्रीकल्चर पिछले अगर दो तीन साल से आप देखेंगे नहीं आता है और बहुत ज़्यादा बिल्कुल जैसे नाबार्ड में आता है वैसे ही एएफओ के लिए पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको पहले बताता हूँ कि आपको ये चीज़ें शुरुआत कैसे करनी है, एनालाइज कैसे करनी है। हालांकि जो कल की वीडियो थी उसमें भी मैंने आपको थोड़ा सा हिंट उसमें दी थी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Previous year Paper आप देखिए। Previous year Paper आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगे, वेबसाइट पे मिल जाएगा, ये PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चंस को देखिए कि क्वेश्चंस किस टाइप से पूछे गए थे और वो किस लेवल में या फिर करंट एग्रीकल्चर के किस पार्ट से पूछे गए। जैसे ये क्वेश्चन है कि keeping in the view interest of the sugar cane farmer, C C C C E A ने जो एफ आर पी फिक्स किया शुगर केन का वो कितना किया। हालांकि लास्ट ईयर का था, इसके आंसर से कोई मतलब नहीं क्योंकि ये डिजिट इस बार चेंज हो चुकी है। इस बार ये तीन सौ पांच रुपए प्रति क्विंटल फिक्स किया गया। तो मतलब क्वेश्चन कौन सा था, एफ आर पी का। इसके अलावा क्वेश्चन किस टाइप के थे, करंट एग्रीकल्चर के कितने क्वेश्चन थे, ये सारा का सारा आपको कहां से पता चलेगा, Previous year Paper से। तो करंट एग्रीकल्चर किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को जब भी शुरू करें सबसे पहले आपको क्या करना है, Previous year Paper को वहां से देखना है। ओके, तो उसके साथ साथ आपको आगे की शुरुआत करनी है। और जैसा मैंने कल भी आपके साथ डिस्कस किया था कि हमको एग्जाम के एनालिसिस जब Previous year Paper देखते हैं जल्दी से एक बार एनालिसिस कर लेनी है और पूरे टाइम जैसे हम लोग स्टडी प्लान अपने टेबल के आगे रखते हैं वैसे ही इस एनालिसिस को भी आगे रखनी है, सो that कि हमें पता रहे कि जो भी चीज हम पढ़ रहे हैं उसमें प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे या कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एक यही तरीका है क्योंकि IBPS AFO ने कोई सिलेबस यहाँ पे दिया नहीं है। तो आप देखेंगे लास्ट ईयर पांच क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे, उससे पहले चार क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे और वो क्वेश्चंस भी ऐसे थे जो बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि आपको उसके लिए बहुत ज्यादा उखेल पुखेल करनी पड़ेगी, बहुत इजीली आपको चीजें मिल जाएंगी। सिस्टमेटिक होके पढ़िए, ऐसा भी नहीं है कि कोई भी कुछ भी टॉपिक उठा के आपने पढ़ना शुरू कर दिया। वही चीजें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बाकी सब्जेक्ट्स के लिए भी आप सिमिलर रोड मैप यूज करेंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। इसमें किसी को कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। कट ऑफ क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग होती है तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा आपको नहीं सोचना है।
तो पेपर जैसा मैंने आपको आपको दिखाया था कि क्वेश्चन एफआरपी पे था। Then दूसरा क्वेश्चन आप देखेंगे तो एग्रीकल्चर का जो जीवीए परसेंटेज है उससे रिलेटेड था। फर्टिलाइजर को का कंजम्पशन रिड्यूस करने के लिए यूरिया के बैग का वेट कितना कर दिया गया है। E N W R negotiable warehouse receipts पे जो लोन फैसिलिटी है वो कितने तक की है। ए सी एबीसी स्कीम जो कि नाबार्ड की स्कीम है, इसको ट्रेनिंग कौन प्रोवाइड करता है, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। ओके, तो ये क्वेश्चन ऐसे थे जो करंट एग्रीकल्चर में पूछे गए थे। अब दिक्कत क्या होती है, आप इन क्वेश्चन के लिए ऐसी ऐसी चीजें पढ़ने लग जाते हैं यहाँ यहाँ से, या फिर आप इतनी डीप जाके इन चीजों को पढ़ते हैं कि आप जो कंसेप्चुअल चीज में अपना टाइम देना चाहिए था उस टाइम को ना देके इन चीजों में वेस्ट करते हैं। जैसे मैं जस्ट आपको एक एग्जांपल बताऊं, स्टूडेंट्स नाबार्ड की वेबसाइट में जाके जितने प्रोजेक्ट्स हैं उनको पढ़ लेते हैं, उससे क्या फायदा होने वाला है? वो तो आपको जब बैंक में आप जॉब करेंगे तब आपसे पूछा जाएगा। नाबार्ड की साइट को आपको विजिट करना है, नाबार्ड क्या है, उसके फंक्शंस क्या है ये देखिए, उसकी कौन सी स्कीम्स है ये देखिए, नाबार्ड बेसिकली वर्क कैसे करता है ये देखिए, बस उससे ज्यादा उसके जो नियम कानून है वो पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब बैंक में जाएंगे तब उन नियम कानून को अप्लाई करना होगा। Scheme to scheme, state to state, condition to condition, वो सारी चीजें वेरी करती हैं। इसलिए ये मत सोचिए कि जो आप नाबार्ड नॉर्म्स या फिर स्कीम्स पढ़ेंगे वो बहुत ज्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। आपने देखा अभी पिछले दो साल में ऐसा कोई क्वेश्चन आया नहीं था। सब्सिडी से क्वेश्चन आते हैं और सब्सिडी कभी भी नाबार्ड की या बैंक की नहीं होती, वो स्कीम की होती है। ओके, तो करंट एग्रीकल्चर में कैसे पढ़ना है, कैसे चीजों को कवर करना है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे सबसे पहले क्या आप इसको दो पार्ट में डिवाइड कीजिए, एक तो एग्रीकल्चर स्कीम्स और रिपोर्ट्स, दूसरा एग्रीकल्चर डेटा और जो स्टेट वाइज रैंकिंग वगैरह रहती है वो। हालांकि अभी एक दो साल से रैंकिंग वगैरह दे थोड़ी सी कम देखने को मिल रही है। स्कीम्स में कौन सी स्कीम्स पढ़नी है, जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर की है, ministry of agriculture and farmers welfare. इसके अलावा ministry of animal husbandry, dairy and fisheries, इसके अलावा ministry of food processing industries, PMFME scheme इसकी एक इंपॉर्टेंट स्कीम है। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। इतनी मिनिस्ट्री आप एटलीस्ट पढ़िए, बस इतनी ही सफिशिएंट है। और इसके बारे में हर एक मिनिस्ट्री के लिए या फिर हर एक स्कीम के लिए बहुत डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसके बेसिक को पढ़िए, सिक्स पॉइंट में उसको क्लियर कीजिए। जैसा कि हम लोग अपने सिक्स पॉइंट में भी बताते हैं कि स्कीम कब कहाँ किसने शुरू की थी, उसका एम एंड ऑब्जेक्टिव क्या है, उसका मेन कंपोनेंट क्या है, बजटरी एलोकेशन या स्पेसिफिक प्रोविजन है तो वो क्या चीज है, या उसकी जो टारगेट है, टारगेट ग्रुप है वो क्या है, और जो लास्ट चीज आती है कि उसकी टैगलाइन क्या है। अगर इतनी चीजों में आप चीजों को कवर करते हैं तो ये बहुत अच्छे से चीजें कवर हो जाती हैं। इतना ही सफिशिएंट होता है किसी भी स्कीम के लिए, क्योंकि आप देखेंगे इनसे ऐसा कोई और डिफिकल्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं पूछा जाता है। देन ये सारी स्कीम्स हैं जो कि अभी मेजर चल रही हैं। हालांकि अभी आने वाली वीडियोस में हम लोग इन स्कीम्स को डिस्कस भी करेंगे, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, कहीं से भी पढ़िए, कैसे भी पढ़िए, बस बेसिक पढ़िए। बहुत ज़्यादा हर एक स्कीम की डिटेलिंग करने की जरूरत नहीं, नहीं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं और एग्जाम में फिर चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं। Then प्रोडक्शन डेटा से रिलेटेड चीज है तो आप सभी को पता है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो एडवांस एस्टिमेट होते हैं, फोर एडवांस एस्टिमेट आते हैं, हॉर्टिकल्चर के तीन एडवांस एस्टिमेट आते हैं। तो आपको जो लेटेस्ट वाला है एक तो वो पता होना चाहिए और जो लास्ट ईयर का है आपको वो पता होना चाहिए। ये दोनों अगर आपको पता है तो आप इजीली वहां पे आंसर कर पाएंगे। इसके अलावा बजट, क्योंकि बजट में कभी स्पेशल प्रोविजंस होते हैं तो वो आपको थोड़ा सा पढ़ने हैं। जैसे आप देखेंगे लास्ट ईयर नेचुरल फार्मिंग पे जीरो बजट, नेचुरल फार्मिंग पे फोकस किया गया, तो इससे क्वेश्चन बन सकता है। किसान ड्रोन्स पे फोकस किया गया। अब आप कहेंगे कि सर ड्रोन में अगर सब्सिडी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया तो आपको लगता है कि ये नाबार्ड के किसी नॉर्म से पूछा गया, तो ऐसा नहीं होता है। किसान ड्रोन या फिर जो एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन से रिलेटेड चीजें हैं वो एक स्कीम है, सब मिशन ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन, उसका कंपोनेंट है। उसमें आप देखेंगे हर एक चीज के लिए सब्सिडी मेंशन की है, चाहे ट्रैक्टर हो, चाहे कंबाइन हार्वेस्टर हो, आपके टिलेज इंप्लीमेंट्स हो, किसी भी चीज के लिए, और साथ ही साथ किसान ड्रोन के लिए भी कितनी कितनी सब्सिडीज है वो उसके तहत मेंशन की गई है। सिमिलरली जैसे पीकेवीवाई है, M O V C D N E R है, भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति है, इन सारी स्कीम्स में जो ऑर्गेनिक फार्मिंग, नेचुरल फार्मिंग के लिए कितनी सब्सिडी दी जाती है, ये चीजें मेंशन की गई हैं। तो ये स्कीम वाइज सब्सिडीज होती हैं, इनको आपको कवर करना है। ओके, तो सब्सिडीज इन एग्रीकल्चर और then institution. Institution जैसे नाबार्ड ही एक ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं है जो आपको पढ़ना है, NABARD one of the institution जो एग्रीकल्चर के लिए रेलेवेंट है। इसके अलावा कौन से इंस्टीट्यूशन है, जैसे आप देखेंगे एपिडा है, एमपिडा है, या फिर और जो इनसे रिलेटेड चीजें हैं वो आपको सारी चीजें एक बार गो थ्रू करनी है। एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि किसका फुल फॉर्म क्या है और उनका मेजर वर्क क्या है। इससे ज्यादा बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं करनी है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आप उतना पढ़िए जितने में आपको एक तो घबराहट ना हो, और उतना पढ़िए जितने को आप रियलिस्टिकली अप्लाई भी कर सकें। चीज़ों को अगर आप समझते हैं तो रटना नहीं पड़ता है, और अगर हम रटते हैं तो कंफ्यूजन डेफिनेटली उसमें होता ही है। आगे आपको कोई भी डाउट, कंफ्यूजन या फिर मेरी किसी बात पे लगे कि सर ऐसे कैसे, तो फिर आप उसको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं बताऊंगा फिर कि वो कैसे है। सोर्स टू स्टडी, आप पूछेंगे सर ये तो बता दिया आपने, पढ़ना कहाँ से है, तो मैं आपको बताऊं स्कीम्स के लिए आज के टाइम पे सबसे अच्छी चीज होती है आप वेबसाइट पे जाइए, किसी की भी वेबसाइट पे जाएंगे वहां पे है ना सारी चीजें मेंशन की रहती हैं, क्या है उसके बारे में, क्या क्या उसके कंपोनेंट्स हैं। और मैंने आपको सिक्स पॉइंट्स बताया है, सिक्स पॉइंट्स पे आप एक टेबल बनाइए, यहाँ पे सारे सिक्स पॉइंट्स को मेंशन कीजिए और यहाँ पे स्कीम का नेम लिखिए और यहाँ पे उसके बारे में लिखना शुरू कीजिए। एक ही पेज में आपकी सारी की सारी स्कीम कवर हो जाएंगी, कोई बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं करनी होती है। हम लोगों ने कोर्स में भी सिक्स पॉइंट ट्रिक्स में ही चीज़ें दी हुई हैं और ये बनाना कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा आपको टाइम लगाना होता है। Then उसके बाद कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं, तो वो करंट एग्रीकल्चर आप पढ़ते हैं तो उसमें कवर हो जाती हैं। जैसे ई नैम ने अभी लॉन्च किया था फोर्टीन जुलाई को प्लेटफॉर्म ऑफ प्लेटफॉर्म्स, ये क्या चीज़ें आगे डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ कितनी एग्रीकल्चर मंडीज हैं, एपीएमसी मार्केट्स हैं जो कि ई नैम के साथ लिंक हुई हैं, ये सारी चीज़ें इसमें कवर होती हैं। इसके अलावा आप देखेंगे इंडिया है, इकोनॉमिक सर्वे है, कुरुक्षेत्र है, योजना मैगजीन्स है, स्कीम्स के लिए एक बार आप इनको गो थ्रू कर सकते हैं। इंडिया ईयर बुक में आप देखेंगे तो farmers and food grains, agriculture, food, civil supplies and consumer affairs वाला चैप्टर आपको कवर करना है। इकोनॉमिक्स सर्वे में केवल एक चैप्टर कवर करना है, वो है एग्रीकल्चर एंड फूड मैनेजमेंट। तो जब हम कभी कभी देखते हैं ना रैंडम टाइप के क्वेश्चन कहाँ से आया, अभी जैसे पूछ लिया कि माइक्रो इरिगेशन फंड में सबसे ज्यादा बजट किस स्टेट में यूज हो रहा है, या फिर किसी पर्टिकुलर स्कीम में कौन सा स्टेट फर्स्ट है, तो हमको समझ नहीं आता कि क्वेश्चन पूछा कहाँ से गया। तो जनरली आप देखेंगे वो चीजें यहाँ पे मेंशन होती हैं। इसलिए मैं आपको पहले कह रहा हूँ कि जो मिनिस्ट्री वाइज समरी पढ़ने से ज्यादा बेटर है कि आप ऐसी चीजें पढ़ें जो कि बहुत ज्यादा रिलायबल रहती हैं। इसके अलावा करंट एग्रीकल्चर के लिए या फिर कुछ किसी भी चीज के लिए करंट अपडेट के लिए, जैसे कई सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होगा, अभी आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि सी ए सी पी एम एस पी कितनी क्रॉप्स के लिए देता है। आपके पास ऑप्शन है 22, 23 और 25। ओके, और ये तीनों ही ऑप्शन हो सकते हैं और तीनों आप लोग मुझे दिखा भी दोगे कि सर देखो यहाँ है तो 22 मेंशन है या 23 मेंशन है या 25 मेंशन है, बट आप मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में करके बताइए कि कितना है। और मैं इसका सोर्स आपको बताता हूँ। सोर्स क्या है, पीआईबी। पीआईबी में जो मेंशन होगा वही रिलायबल होगा, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रेस रिलीज के थ्रू ही बताया जाता है कि क्या चीजें चल रही हैं। सो, ऐसे आपको चीजें कवर करनी है। किसी भी चीज में कंफ्यूजन होता है उस टॉपिक के पीछे पीआईबी लिख दीजिए, पीआईबी आपको सारी चीजें शो कर देगा अगर कभी भी डाउट होता है तो। डेटा के लिए directorate of economics and stats वाली वेबसाइट है, हालांकि वो पेज डॉक्यूमेंट्स बहुत बड़े-बड़े होते हैं, समरी हमने आपको टेलीग्राम चैनल पे या फिर अपने कोर्सेज में दी हुई है, आप उनको देख सकते हैं। सो, इस टाइप से आपको कवर करना है। स्पेसिफिक कोर्स है, मैंने आपको पहले भी ये सारी चीजें बता दी हैं। आई होप कि आप लोगों ने डेमो वगैरह देख ही लिया होगा, काफी स्टूडेंट ने एनरोल भी किया है अभी तक। एंड जो हमारी कल से क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं आप देख सकते हैं, इसमें टॉपिक वाइज कल जो हमारी क्लास है करंट एग्रीकल्चर पे ही है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें पढ़नी है, कैसे कैसे करना है और क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, कैसे कैसे पढ़ना है ये तो हमने आज डिस्कस कर ही लिया, तो इन सारी चीजों में टाइम वहां पे खराब नहीं करेंगे। यहाँ पे हम सीधे किस पे पढ़ना शुरू करेंगे, क्वेश्चंस को, कैसे कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे ना आपको लगेगा ये तो बहुत ईजी था, बट वहाँ पे क्वेश्चन इतना डायरेक्टली नहीं पूछा जाता है, क्वेश्चन घुमा पूरा के पूछा जाता है जिसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उस टाइप से हम क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। सो ये हमारा लाइव क्लास का प्लान है, डाउनलोड आप इसको कर सकते हैं, इससे पहले भी हमने आपके साथ शेयर किया ही है ये। इसको आप अपने एज अ चेकलिस्ट भी बना के चल सकते हैं कि आपको हर डेट में आप ये टारगेट रखिए कि ये टॉपिक मुझे कवर करना है, इसके अकॉर्डिंग भी कर सकता है कोई, इस सीक्वेंस को रिवर्स कर सकता है। आप एलाइड स्टूडेंट्स हैं तो आप इस सीक्वेंस को रिवर्स कर सकते हैं, जैसा भी आपको ठीक लगे। बेसिकली आपको प्रिपरेशन करनी है, मॉक टेस्ट दीजिए, प्रीवियस ईयर पेपर दीजिए, वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। किसी भी डाउट क्वेरी के लिए आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स पे भी लिख सकते हैं। So thank you everyone for watching this video and have a good day ahead.